Hello friends, welcome to Chandroul's kitchen. मैं हूं आपकी होस्ट संध्या और आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूं क्रिस्पी मटर चिवड़े की recipe, जो कि आप सुबह भी बना के खा सकते हैं, शाम के लिए बहुत ही बेहतरीन recipe है। चटपटा होता है, टेस्टी होता है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो चलिए इस recipe को शुरू करते हैं। और हाँ, अगर आप उससे पहले मेरे चैनल पे नए हैं और आप पहली बार मुझे देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। Recipe पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चलिए recipe स्टार्ट करते हैं।
हम ऐड करेंगे पैन में एक टीस्पून cooking ऑयल। अब इसमें हम ऐड करेंगे 250 ग्राम chiwda. ये मोटे वाले चिवड़े हैं जो हम poha बनाने के लिए यूज़ करते हैं। उसके बाद में हम इसे तब तक भूनेंगे धीमी आंच में जब तक कि ये क्रिस्पी ना हो जाए। हल्के सा ब्राउनिश कलर आ जाएगा और अच्छे से ये क्रिस्पी हो जाएंगे। अगर आप ऑयल अवॉइड करना चाहते हैं तो बिना ऑयल के भी ये क्रिस्पी हो जाएगा, पर थोड़ा सा ऑयल ऐड करने से जल्दी ये पक करके तैयार होता है। तो ये देखिए इस तरह से ये पक जाएगा। इसे आप जब ब्रेक करेंगे तो ये बीच से आसानी से ब्रेक हो जाएगा। तो बस हो गया। इसे अब हम निकाल करके एक प्लेट में अलग रख देते हैं। और इसे थोड़ा फैला देंगे ताकि ये ठंडा हो जाए और क्रिस्पी हो जाए। उसके बाद में हम पैन में ऐड करेंगे एक मुट्ठी मूंगफली के दाने और ग्राम्स में हम 25 ग्राम के लगभग ले लेंगे और इसे भी हम भून लेंगे। इसमें ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है, इसे हमें क्रिस्पी होने तक भूनना है। उसके बाद में इसे भी हम निकाल करके प्लेट में रख देते हैं। ये देखिए पक गए हैं ये, अब इन्हें भी साइड में हम रख देते हैं। उसके बाद में हम पैन में ऐड करेंगे cooking ऑयल आधा टेबल स्पून। इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज लंबाई में कटा हुआ। उसके बाद में 10-12 करी लीव्स ऐड कर देंगे और 2 हरी मिर्ची ऐड कर देंगे। उसके बाद में इसे हमें भूनना है और तब तक भूनेंगे जब तक कि ये ट्रांसपेरेंट हल्की से इसमें गोल्डन कलर आ जाए और सॉफ्ट हो जाए अच्छे से। इसे बहुत ज़्यादा ब्राउन या क्रिस्पी नहीं करना है, नहीं तो उसमें एक कसैला सा टेस्ट आ जाएगा जो कि इसमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा।
तो जब ऐसे पकने के बाद में हम ऐड करेंगे 100 ग्राम फ्रेश मटर। अगर फ्रेश नहीं है तो फ्रोज़न आप ऐड कर सकते हैं। अभी सर्दियों का टाइम है तो इसमें आपको फ्रेश मटर आसानी से मिलती है और फ्रेश मटर के साथ में ये बहुत टेस्टी लगता है। जो सॉफ्ट फ्रेश मटर आती हैं, जिसे मीठी रहती है खाने में, जब हम आलू मटर फ्राई करके खाते हैं तो उसके साथ में बहुत टेस्टी लगती है। वैसे ही इसके साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसे हम अच्छे से पका लेंगे। तो ये देखिए ऊपर की जो मटर की स्किन है वो कुछ इस तरह से दिखने लगेगी। पास से दिखा देती हूँ ऐसी। तो मटर पक करके बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुके हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक चौथाई टीस्पून मिर्ची पाउडर, एक चौथाई टीस्पून धनिया पाउडर। इसे मिक्स कर लेते हैं। मसाले इसमें बहुत ज़्यादा, बहुत तेज़ मसाले नहीं पड़ते हैं, हल्के मसाले पड़ेंगे और उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे सॉल्ट। ये हिमालयन पिंक सॉल्ट है, इसलिए आपको ऐसा दिख रहा होगा। वो अपने टेस्ट के हिसाब से आप ऐड कर लीजिए। और एक चौथाई टीस्पून ऐड कर देंगे चाट मसाला। आप चाहें तो आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, पर चाट मसाले में सारे मसाले मिक्स होते हैं तो उसका फ्लेवर और अच्छा आता है। अब इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मसाला बन कर के रेडी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। फ्लेम जो है उसका बंद करने के बाद में जो हमने चिवड़ा और मूंगफली को भुना हुआ था वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे आप बहुत देर, जैसे ही आप सर्व करना हो वैसे ही इसे आप मिक्स कीजिए ताकि इसमें का जो क्रिस्पीपन है वो बना रहे, तभी ये खाने में टेस्टी लगता है। अगर आप इसे बना करके रख देंगे बहुत देर तक तो ये सॉफ्ट हो जाएगा, इसमें मॉइस्चर आ जाएगा और खाने में आपको मज़ा नहीं आएगा। तो ऐसा लगेगा कि आप poha भिगो करके खा रहे हैं। और अब उसमें ऊपर से ऐड कर देंगे हम हरे धनिया। तो बस ये रेडी है सर्व करने के लिए। इसे गर्मा गर्म सर्व करें चाय के साथ, चाहे तो सुबह चाहे तो शाम। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि ये recipe आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ। Thanks for watching, bye. और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और रेसिपीज़ पसंद आती है, सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ। Thanks for watching, bye.